ट्रेन नंबर शून्य दो आठ शून्य पाँच में से आरपीएफ थाना चंद्रपुर स्टाफ द्वारा दो व्यक्तियों को 31 किलो मादक पदार्थ गांजा कीमत तीन लाख दस हजार दस रुपए के साथ पकड़े गए। वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त आशुतोष पांडे के आदेशानुसार निरीक्षक आरपीएफ चंद्रपुर एनपी सिंह के निर्देशन में आरक्षक प्रवीण कुमार गुर्जर साथ में आरक्षक कृष्ण कुमार मीना मादक पदार्थों के विरुद्ध रोकथाम करने हेतु ट्रेन नंबर शून्य दो आठ शून्य पाँच विशाखापट्टनम नई दिल्ली एक्सप्रेस में चंद्रपुर से nagpur तक गाड़ी में गश्त कर रहे थे। गश्त के दौरान कोच नंबर बी टू में सीट नंबर 28 पर सफर कर रहे दो व्यक्तियों का बर्ताव संशयास्पद लगने की वजह से पूछताछ करके उनके पास मिले बैग को दिखाने के लिए कहने पर बैग में से गांजा जैसी गंध आ रही थी। इसकी सूचना स्टाफ द्वारा निरीक्षक आरपीएफ चंद्रपुर एवं निरीक्षक आरपीएफ nagpur तथा मंडल सुरक्षा नियंत्रण कक्ष nagpur को दी गई। प्राप्त सूचना के अनुसार सहायक उप निरीक्षक बी एस बघेल व स्टाफ के साथ उक्त गाड़ी को nagpur स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर रुकने के बाद अटेंड करने पर स्टाफ की मदद से पकड़े गए कुल दो व्यक्तियों व उनके पास मौजूद मिले चार बैग को रेलवे स्टेशन nagpur के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर उतारा गया, जिनसे पूछताछ करने पर उन्होंने अपना नाम ईसु बसंत अंसारी, उम्र 24 वर्ष, निवासी गांव बक्साना, तहसील दातागंज, जिला बंदुया, उत्तर प्रदेश और गौरव जयेंद्र कुमार, उम्र 23 वर्ष, निवासी गांव बक्साना, तहसील दातागंज, जिला बदायूं, उत्तर प्रदेश बताया। वरिष्ठ अधिकारियों को सूचना देकर दो सरकारी पंचों एवं एक राजपत्रित अधिकारी कोटा जोजी सहायक सुरक्षा आयुक्त आरपीएफ nagpur मंडल के समक्ष आरोपियों के ताबे में पाए गए चार बैग को चेक करने पर उनसे तीन बैग में कुल तीन लाख दस हजार दस रुपए मिला तथा एक बैग में पहनने के कपड़े मिले। थाना प्रभारी आर एल मीना के निर्देशन में उप निरीक्षक बी एस बघेल सावनी द्वारा एनडीपीएस एक्ट के तहत जब्ती एवं सैंपल पंचनामा की कार्रवाई की जा रही है। उपरोक्त कार्रवाई आशुतोष पांडे, वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त nagpur मध्य रेल महोदय के मार्गदर्शन में की गई। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, बीसी न्यूज nagpur.